नमस्कार आप देख रहे हैं यूज नेशन आपके साथ मैं हूं लक्ष शर्मा इस समय भारत में ICC One Day World Cup चल रहा है टीम इंडिया शांदार प्रदर्शन कर रही है छे के छे मैं जी चुकी है टीम इंडिया और सेमी फाइनल में अपनी जगे पक्की कर चुकी है लेकिन World Cup चल रहा है दूसरी निगाए IPL पर भी है क्योंकि दिसंबर में होना है मिनी ओक्षन और मिनी ओक्षन से पहले 15 नवंबर तक जो सारी की सारी टीमें हैं उन्हें जो खिलाडी रिटेन कर रहे हैं उनकी लिस्ट BCCI को सौपनी है तो World Cup के साथ साथ IPL का अगास हो चुका है ज महेंदर सिंग धोनी क्या IPL 2024 में खेलेंगे या नहीं खेलेंगे इसका जवाब उन्होंने खुद ने दिया है दरहसान महेंदर सिंग धोनी ने एक इवेंट में कहाई कि देखिए अभी मेरी गुटने की इंजुरी हुई थी सर्जरी हुई है उसके बाद अब नवंबर तक का मेरे पास टाइम है मैं देखूंगा कितना ठीक हो रहा हूं अगर मैं ठीक हुआ तो जरूर आपको IPL खेलते हुए दिखाई दे सकता हूं अगर नहीं हुआ तो आपको फैंस के बीच में मैं मैच देखता हुआ दिख जाऊंगा तो सवाल यह है कि महींदर सिंग दोनी द लगातार फिटनेस वारी जो एक्सराइज है वो करते हैं यहीं नहीं आप कहा यह जा रहा है कि नवंबर से वो मैदान में उतरना स्टार्ट कर देंगे मैदान में मतब ट्रेक्टिस करना शुरू कर देंगे और उसके बाद पता चलेगा कि वो IPL खेलने के लिए तैयार है क इससे पहले IPL 2023 जब महिंदर सिंग्धोनी की टीम जीती थी तब जब महिंदर सिंग्धोनी से पूछा गया था कि क्या यह उनका आकरी IPL है तब भी उन्होंने मना कर दिया था कि नहीं यह मेरा आकरी IPL नहीं है इसके बाद जो चेने सुपर किंग्स के CEO है काशी विशनवा लेकिन वो नहीं खेलेंगे ऐसी भी कोई बातचीत है नहीं तो महिंदर सिंग्धोनी क्या आपको लगता है कि 2023 के बाद 24 में भी चेने सुपर किंग्स को चैंपियन बना पाएंगे क्या महिंदर सिंग्धोनी कप्तान होंगे या महिंदर सिंग्धोनी अपने अंडर किसी द भगातार ये कयास लगा जा रहा है कि टीम इंडिया को गोल्ड जिताने के बाद चेनने सुपर किंग 사용 के अधले कप्तान हो सकते हैं क्या कोई दूसरा भी है में धोनी के जाने नितुर्वाज घाइकवाड के लावा क्या कोई तो जल्द से जल्द कर दीजे, बहुत बहुत शुकर दिया.